बन रहा है हल्वा, स्पेशल डिमांड पे, नुवारी, कलारी, दपारी और बैडी, चार टाइम खाना खाते हैं सब को जागरिती आई, लेकिन उस बंदे को जागरिती नहीं आई प्राइम खाना खाते हैं चो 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 Hello everyone, welcome back to my youtube channel, Himachalimom Studio तो मेरे channel में आपका स्वागत है, कैसे हैं आप सब लोग, उमीद है ठीक होगे मैं ठीक हूँ, मेरा बेटा ठीक है, सुभा का morning routine हो चुका है तो हम आई है किचन में, लंच ब्रेक फास्ट ब्रेक फास्ट कुछ हो चुका है मैंने कर दिया है, यहां पेना लंच कुछ अलग स्टाइल का होता है अगर मालो यहां पे साथ बज़े चाहे कि साथ कुछ भी ब्रेक फास्ट करते हैं तो वह हमने अभी दो टाइम खा लिया है, 14 बज़े तक तो अभी दिन के लिए यह देखे रुकिए यार, यह देखिए यहां पे हस्ट ने इसमें पुंडी में नमक और मिर्च पूट लिया है और यह लोकल खीरा है, घर के खीरे कटे हैं तो यह देखिए लोकल खीरे कटे हैं, तो यह स्पेशल हमारे लिए वचा के रखे गे थे, कुछ और भी रखे हैं व्रेज में अभी तो अब हम इनको नमक और मिर्च के साथ इंजॉय करेंगे यह देखिए यह तो आईए आप भी खाए यह देखिए नमक मिर्च और यह देखिए हमारे खेट के सेफ अभी अबिया हें यह भी तो यह है लोकल और गैनिक सबती फूट जो भी होते हैं तो और है execution, मैं और गी खाती हो यहां देखिए यहे तो यह करे ले हैं just तो यह कहने हैं के रहे हैं यह वी वी सुबा हार्वेस्ट अ का है ममी डैडी गए थे सब्सक्राइब को अब ही कहा है आपको बेठी है है मैं यहां पर इन्ज़ॉइक है और है पनी डैडि पता नहीं का है ज़री गए गई हो नहीं है अभी आजब होंगे तब आपको उन से मिलवाँ तो यहां पे रौनक महान हस्ती बैट पर ही बनाना खा रहा है और साथ मैं टीवी देख रहा है तो रौनक से कुछ पूछ रही थी कुछ बात कर रही थी लेकिन टीवी जब सामने होता है तो वो ज क्या करने जा रहे हो अच्छ जी गार्डिनिंग हो रही है तो यह है कुछ प्लांट्स इनको करेंगे हम अभी रिपियर क्योंकि इन में आगे है यह देखिए ऐसे यह वाला तो मेरा फेवरेट है यह यह तो अलवीरा है और अलवीरा मैंने यहां पे एक ही लगाया था था चोटे चोटे कितने सारे आगे हैं तो यह वाले भी काफी अच्छे हैं तो इनकी हम थोड़ी बहुत यह हटा देंगे इस मैसे तो रौनक आप कौन सवाला करोगे यहां पर मैंगो का ट्री लगाया का है मैंगो का ट्री बाई यहां लगा था कहीं पर वह उगी नहीं पाया वह तेख वह उगा है पर दिखनी रहा है कहीं इस एड़का है जा पर यह बहुत गणी गणी हाहा रौनक का मैंगो का ट्री टाटणा वाव पर यह सर्दी मैं नही चिक पाएगा नहीं कियोग बेर देखें और संस्रों, यहाँ देक्षिझे मैंगो का ट्रिस रहोता है, चलो एक हजूस करो एक जिस अपने लिए जिसको आप ठीक करोगे यह वाला तो आप बिल्कुल नी करोगे क्योंकि यह बहुत जादा फैला हुआ है इसको तो मैं ठीक करूंगी देखना इस वाले को रोनक किस पौदी को ठीक करेगा शीप कोदी, लामकर खाव को मारका मिलता है ऐसको पुछ नहीं है यह दूसे वाले में यह निकालना है सबसे पहले क्या रखा है यह तो किसलो दूसी लग रहा है यह यह तुनसी यह यह देखिये इसको निकाल दिया है मैंने बादमे हम साफ भी करेंगे यहां पर इसको बेला ही रखा यह देखिए inhID है यह देखे हैंं इसमें स्यावीरा फिरिध है और हुपने छोटे चोटे चटे से लाए हैं देखे किर आईया है इसमें कॉंसा प्लांट है लेकिन बड़ा अच्छा है यह देखिए इस्मे अप टो बीच भी उतनीwny सारे बहुत अच्छे, नेखे बहुत अच्छे च्छोटे च्छोटे यह देखे, और बीच में भी है लिगा यह कोड़ा है। इसमेंसे बीच से और मुझे यह सारे निकालने हैं यह वाले जो सुखे हैं यह वाले ताकि बीच मैसे यह भी अच्छे से ग्रोव करें यह वाले यह जो हλοकती। ऑपयर के खीम कनल के और संघ रख है। तो इन जो वे पत्ती है निकाला है। सकी ताक्या तो बांपकॉद नीकाल किनी सांस मिल जाए लिए लिका हौती। यहां सेलन बेसन बांट कैन रिखा धुट से राका सब्सक्राइब तो कितने चोटे थे मेरे ख्याल से ये नुवंबर में आया था हमारे घर में की दिसंबर में बहुत ही इतने इतने दिसंबर में आया था चोटे चोटे थे तो चलिए इसमें अब हम खुदाई भी कर देते हैं तो ये देखिए ये मैंने इसको अफसाफ कर दिया है इसी तरह मैं हर गमले के हर पौदे को इस तरह से ही साफ कर दूँगी तो बारी-बारी से में निकालती जाओंगी तो ये देखिए ये वाले प्लांट ये मुझे काफी पसंद है ये वाला प्लांट काफी अच्छा है देखिए इसमें छोटे छोटे उगाए है ये में इससे निकाल दूँगी क्योंकि इसमें फिर ये अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएंगी इसको मैं अलग से कहीं पर ट्रां जाने के लिए बना दिया है वो तो ये देखेए ये वाला तो वहां पे ही जाए मिलावर यह रखन वहां को कि जाए C पोश्चन साफ करूँगी, कल फिर मैं सुभा या दिन के टाइम देखूंगी, उपर वाले जो उपर साइड को रखे हैं, वो साफ कर दूँगी, और अब मैं ये वाली जाडिया भी यहां पर साफ कर दूँगी, ये अलवीरा है, तो छोटा सा एक प्लांट लाया था, और ये अगर उग जाती हैं, तो मैं उनको इधर उदर नहीं रखती हूं, बलकि उनको भी कहीं जाके रख देती हूं, जाए एक खेत में ही डाल दूँगी, तो अच्छे लगते हैं, और इसी तरह से मेरे हस्बन इसमें चिड़काव कर रहे हैं, जहर का, क्योंकि हलकी हलकी सी, इस बहुत अच्छा है यह वाला इसमें इतने अच्छे फ्लावर आते हैं और बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, दादी हमारा कमेंटरी बोक्स बैठा हूआ हे, इंगो बता है कि कह दो बोलाया नहीं हो, तो हम घप गुलाफ से लग नहीं हो यह ऐ नहीं चाल, पर आश यहां देखिए यहां जो फ्लावर है रोजिस उसी से ही मैं कलम निकाल के इसको यहां पर ट्रास्प्राइट करवा दूँगी ताकि यहां पर भी अच्छे से यह ग्रोब कर सके और यह देखिए जो सामने मिर्चे हैं इनको मैं बाद में निकाल दूँगी जब यह खराब हो जाएंगी दो तिन महीनों के बाद तो इसी के साथ ही यहां पर आगे थे गाओं के एक दादी जी तो उनके साथ भी काफी हसी मजाग होता है तो यह है वो दादी और मुझे बो पहाय करने को बोला बहुत अच्छे हैं काफी मजाग करते हैं मेरे साथ मैंने इस कमले में गुलाब का फूल लगा दिया है बाद में जो मिर्च के पौदे हैं इसमें से निकल जाएंगे निकाल दूँगी उनको फिर यह अच्छे से ग्रूब करेगा इसमें अच्छे सब्सक्राइब करते हैं तो यह देखिए यह मेरे गमले साफ हो चुके हैं अब में वह अगले साइड जो कॉर्नर में है वह भी साफ कर दूँगी और वह जो तादी है वह कुलू से लाए हैं तो वह कुलू टाइप में ही बात कर रहे थे अदर्वास कोडगर में इसे ही बात नहीं करते हैं तो ममी भी अब मेरे साथ लगे हैं क्योंकि धीरे धीरे अब सभी आ जाएंगे तो यहां पर हम अब यह सारा ही साफ कर देगे क्योंकि यहां पर आगे को बहुत ही हो गया था यह तो इनको साफ करने के बाद से वापिस कमलों को हम यहां तो इससे अच्छा है कि हम इनको अपने फ्लावर्स को फ्री कर दे कम से कम हमारे फ्लावर्स तो अच्छे से बच्चे रहेंगे तो इसी वच्छे से ही हम यह सारी बेल यहां से निकाल देंगे और यह गंबले यहां पर बार में अच्छे से रखतेंगे देखिए ये है फ्रासपीन ये वाली जो ये निकलेगी इसकी हम सब्सटी बनाएंगे ये वाल अक ये सारी हान देगे अम्हें अपनी फ्लार स्हीं करेगी अब निकल गया अभी पतार नहीं लगेगर कि निकला यह दो सब लोग लग गए है और मैं कैमरान हूं दादी, माम, फादर और दादू तोई देखनीजे दादी यहां पर काम पर रहे हैं और देखनीजे ममा जी भी काम पर रहे हैं और मुझे यहां पर चला मुश्किल हो चुका है देख लीजे नीचे की क्या हालात हो चुकी है सब को जागरती आई लेकिन उस बंदे को जागरती नहीं आई जो बैठा है तो जो गास निकली की उसको हम इस तरह से बांद लेगे तो हम लोग इसको बिंड का बोलते हैं और फिर गाय को दे देंगे कुछ चका इसको पूड़ा भी बोलते हैं लेकिन हम बिंड का बोलते हैं यह देखिए पीछे जाडू मारते हुए क्योंकि इनको शरम लगी जब मैने बोला कि वह बैठे हुए हैं फिर काम कर रहे हैं अब यह जाडू मारेंगे सारा वहां से इधर साफ करेंगे मम्य उपर खाना बनाने चले गए हैं तो यहां पर मेरे हस्बंट अब जाडू लगा देंगे सारे में उसके बाद हम यहां पर पानी से कर देंगे पूरा फर्ष साफ और उसके बाद गम ले जाएंगे सिद्धे आगे को और यह देखिए इस तरह से उल्टे हाथ से जाडू मारते हैं मेरे हस्बंट जाड़ काम होता है इनका उल्टे हाथ से मुझे दे जाए एक फ्लावर और अब मैं यहां से पानी से कर देंगी साफ शाम की पांच पर चुके हैं पांच या सड़े पांच हो करतेगे का यह पानी दोंगी टो बावरी का पानी का इस तो बाइब फद्धे आपंच kяхसा पानी थ्यूंद्ट पानी है और प्लांच में भी डाल दोगी यहां Umdo गया बार्टे पानी क्योंकि अभी हम नहाएंगे तो पानी भी गरम हो चुका है हमारे नहाने के लिए तो मैं अपने पाव दिवेरा यहीं के साफ कर दोगी का जाना है कौन है आप ऐसे नाम क्या है तो नहीं जैसा बन रहा है यहां बन रहा है हल्वा स्पेशल डिमार्ड पे तो हल्वा खाने का मान कर रहा है तो पताती हूँ आपको कैसा हल्वा बन रहा है और मेरा काम है किश्मिश और गरी को तयार करना और यह हल्वा बन के हो जाएगा बिल्कुल तयार वीडियो पसंद आती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीज